jai jinendra. Shakahar sadabahar kitchen में आप सबका स्वागत है। Paryushan के दौरान या जब हमें हरी सब्जियां ना खानी हों तब हमारे पास खाने के लिए बहुत कम ऑप्शन बचते हैं। तो उसमें एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन है kheech, जो कि गेहूं के आटे से बनाया हुआ kheech है और ये काफ़ी स्वादिष्ट लगता है और एकदम आसान है बनाना। तो यहाँ पर हमने एक बाउल में ले लिया है गेहूं का आटा ढाई चम्मच के लगभग। और अब हमने यहाँ पर लिया है पापड़ी खार एक चम्मच। आप चाहें तो खाने का सोडा भी उपयोग कर सकते हैं और जितना तीखा आप खाना चाहें उसके हिसाब से आप इसको बना सकते हैं। तो अभी जो हमने पापड़ी खार लिया था उसको पानी में हमने घोल लिया है, एक कटोरी के लगभग पानी है। और अब हम इसको छानते हुए आटे में मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छे से हम एक घोल तैयार कर लेंगे जिसमें बिल्कुल भी लम्स ना हो। और यहाँ पर हमारे जो घोले तैयार हो गया है, पर अभी इस, ये घोल काफ़ी थिक है, इसको हमको पतला करना है। तो अभी हम इसमें लगभग दो कटोरी पानी और मिलाएंगे। तो टोटल मिला के हमने तीन कटोरी के लगभग अभी पानी मिला चुका है। तो ये हमने तीसरी कटोरी पानी इसमें मिलाया है और काफ़ी अच्छा उसका पतला सा घोल तैयार कर लिया है, क्योंकि पकने के बाद में ये है ना और गाढ़ा हो जाता है। तो अब हम यहाँ पर उसमें छोंक लगाते हैं। तो घी ले लिया है हमने और साथ में उसमें हमने जीरे डाले हैं। बाकी हम ज़्यादा कुछ चीज़ इसमें डालेंगे नहीं, क्योंकि व्रतों के समय में हींग आदि हम नहीं खाते हैं। तो जो हमने घोल तैयार करके रखा था इस बघार में हम डाल देंगे। साथ में थोड़ा लाल मिर्च का तड़का भी लगाया है। और इसको हम लगातार चलाते जाएंगे, इसको हमको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, नहीं तो ये तले में चिपक जाएगा और जल सकता है। और अब हम इसमें थोड़ा नमक डालेंगे स्वादानुसार और इसको लगातार हम चलाते रहेंगे। देखिए इसका धीरे-धीरे कलर भी बदलना शुरू हो जाता है, हल्का सा डार्क येलोइश हो जाएगा ये। और देखिए ये पकते पकते गाढ़ा भी होना शुरू हो चुका है और अच्छे से उबाल आना शुरू हो चुका है। और इसको पकने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, मात्र पाँच मिनट के अंदर ये पूरा तैयार हो जाता है। और देखिए काफ़ी इसकी कंसिस्टेंसी गाढ़ी होते जा रही है। तो आप इसको जितना गाढ़ा रखना चाहें रख सकते हैं। अब यहाँ पर हमारा जो kheech है वो तैयार हो चुका है। तो हम इसको सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। तो ये जो kheech है आप इसको रोटी, पराठे, पूड़ी या चावल के साथ तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और जब hari नहीं खाना हो तो इसके साथ जो खाना होता है वो काफ़ी स्वादिष्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, जब आप इसको सर्व करें तो ऊपर से एक या दो चम्मच घी ज़रूर डालें, इससे काफ़ी अच्छा स्वाद आता है। पर ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें।
और व्रतों के अलावा आप इसको सामान्य दिनों में बनाते हैं तो आप इसमें छोंक लगाते समय हींग भी ज़रूर डालें और साथ में ही बारीक कटी हुई धनिया पत्ती, हरी मिर्च और नींबू डालकर खाएं, बहुत अच्छा लगता है। मेरी इस रेसिपी को आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें और कैसी बनी इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दें। मेरे चैनल shakaharsadabahar को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी अन्य रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, jai jinendra.